नमस्कार श्रोताओं, मैं पलक गुप्ता एक रहस्यमय विषय पर कंटेंट राइटर Girish Billore मुकुल के विचारों के साथ उपस्थित हूँ। चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। इस समय आप सभी का हमें जो समर्थन मिल रहा है उससे हम उत्साहित हैं। आपको हम बता दें कि यदि ये चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो Girish Billore official podcast channel से प्राप्त होने वाली शुद्ध आय का दस परसेंट रेड क्रॉस सोसाइटी को नियमित रूप से प्रदान किया जाएगा। हाँ, पृथ्वी शेषनाग के फन पर टिकी है। क्या हमारी पृथ्वी शेषनाग के फन पर टिकी है? तो आप तुरंत हाँ कह सकते हैं, क्योंकि ये सत्य है। आप अपनी बात की पुष्टि के लिए जो जवाब या विवरण प्रस्तुत करेंगे उसे समझने के लिए इस पॉडकास्ट पर अंत तक बने रहिए। इस बात को समझने के लिए हमें अपनी गैलेक्सी यानी मिल्की वे आकाश गंगा के बारे में विचार करना चाहिए। हमारी आकाश गंगा शीर मार्ग अर्थात दुधिया रास्ते जैसी दिखती है, इसी कारण इसे अंग्रेजी में मिल्की वे गैलेक्सी कहते हैं। हमारी आकाश गंगा का प्रबंधन विष्णु करते हैं। वे आकाश गंगा अर्थात गैलेक्सी के नियंता हैं। हम जिस आकाश गंगा में रहते हैं, जिसे मिल्की वे आकाश गंगा कहा जाता है, वो कम से कम सौ बिलियन तारों से बनी एक सर्पिल आकाश गंगा है। लास कुम्ब्रेस वेधशाला की रिपोर्ट के अनुसार हमारी आकाश गंगा लगभग एक लाख प्रकाश वर्ष चौड़ी और लगभग एक हजार प्रकाश वर्ष मोटी है। इसमें एक केंद्रीय उभार है जो लगभग दस हजार प्रकाश वर्ष व्यास का है। हमारा सौर मंडल केंद्रीय उभार से आकाशगंगा के किनारे की ओर लगभग एक तिहाई दूरी पर है। यदि सौर मंडल उभार के अंदर होता तो रात में हम सीरियस तारे जैसी तेज चमक वाले दस लाख तारे देख पाते। रात का आकाश इतना चमकीला होता कि ये दिन से ज्यादा अलग नहीं लगता। हमारा सूर्य और सौर मंडल एक हजार प्रकाश वर्ष मोटी डिस्क के भीतर है तथा हमारे सौर मंडल की स्थिति केंद्रीय तल से केवल पंचानवे प्रकाश वर्ष दूर है। प्रत्येक तारे का अपना सौर मंडल है। ये जरूरी नहीं कि किसी अन्य सौर मंडल में ग्रहों की संख्या हमारे सूर्य के समान हो। वैज्ञानिक अनुसंधान बताते हैं कि हमारी गैलेक्सी में लगभग पचास अरब ग्रह के होने की संभावना है। इनमें से पचास करोड़ तारे ऐसे हैं जिनके ग्रहों या उपग्रहों पर जीवन होने के अनुकूल तापक्रम, हवा, पानी मौजूद हो सकते हैं।
भारतीय सभ्यता के प्राचीन साहित्य में विशेष रूप से महाभारत एवं उसके उपरांत लिखे गए साहित्य में क्षीर सागर शब्द का प्रयोग किया है। क्षीर सागर अर्थात दुधिया सागर। हमारी आकाश गंगा भी दुधिया रंग की है और इसकी आकृति सर्पिल है। आप ठीक समझ रहे हैं, हमारी पृथ्वी शेषनाग के फन पर है। लास कुम्ब्रेस वेधशाला की रिपोर्ट के हवाले से हमने बताया है कि हम गैलेक्सी के केंद्र से मात्र पंचानवे प्रकाश वर्ष दूर हैं, अर्थात कुंडली पर बैठे सांप के सिरोभाग से हमारी दूरी बहुत कम है। ईश्वर तत्व के अस्तित्व के प्रमाण के लिए शेषनाग की थ्योरी पर सवाल उठाने वाले विद्वान तर्कशास्त्रियों को सम्मान सहित बताना आवश्यक है कि पृथ्वी जिस आकाश गंगा में है, भारतीय प्राचीन साहित्य में आकाश गंगा को सर्पिल होने के कारण शेषनाग कहा गया है। कैसी लगी ये जानकारी? कृपया अपनी टिप्पणियां देकर हमें कृतार्थ करें। धन्यवाद।